हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं PiFi Learning. आज हम पढ़ेंगे development of psychrometric chart. Psychrometric chart कैसे बना। Psychrometric chart आपका स्टार्ट होता है प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस से। तो पहले हम चलते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में। तो प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस में हमने एक टीएस डायग्राम बनाया था, अगर आपको याद हो तो हमने टीएस डायग्राम बनाया था किसके लिए? वाटर के लिए। वाटर के लिए जो टीएस डायग्राम है वो इस टाइप का बन रहा था। ये आपकी लिक्विड सैचुरेशन कर्व होती है इस पॉइंट तक, और यहाँ के बाद ये जो होती है वेपर सैचुरेशन कर्व होती है। इसके बाद सपोज कर लेते हैं एक प्रेशर ले लेते हैं, सिंपल प्रेशर। उस प्रेशर पे अगर कांस्टेंट प्रेशर पे हम इसको हीट देते जाएंगे तो जो कर्व है वो आपकी इस टाइप से बनेगी। लेकिन अब हम जो पढ़ रहे हैं वो air conditioning में इसका यूज करेंगे। अब air conditioning में वाटर क्या होता है? वेपर फॉर्म में। तो वेपर के लिए, वेपर के लिए प्रेशर क्या होगा? Partial pressure of vapour, PV1, PV लेते हैं हम। तो सपोज कर लेते हैं ये एक पार्शियल प्रेशर लिया हमने, उसके लिए ये डायग्राम बनाया, तो इस टाइप से डायग्राम बनाया, ये आपका PV1 हुआ। अब इस पार्शियल प्रेशर के लिए, इस पार्शियल प्रेशर के लिए जब ये पॉइंट सैचुरेशन कर्व पे मीट करेगा, ये वाली कौन सी आपकी वेपर सैचुरेशन कर्व और ये वाली लिक्विड सैचुरेशन कर्व, आप वेपर सैचुरेशन कर्व कह सकते हो, लिक्विड पे, दोनों पे ये एक ही टेम्परेचर पे मीट करेगा। तो जो टेम्परेचर आएगा, ये टीएस डायग्राम में तो ये कोऑर्डिनेट टेम्परेचर शो कर रहा है आपका, तो इस पॉइंट को लिख लेंगे टी सैचुरेशन एट वन पॉइंट। ये सैचुरेशन टेम्परेचर हुआ पार्शियल प्रेशर वन के कोरस्पॉन्डिंग। अब अगर पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर बढ़ जाए, अगर partial pressure of vapour increase हो जाए, यानी कि दूसरे प्रेशर के लिए जब हम कर्व बनाएंगे तो हमारी कर्व आएगी कुछ इस टाइप से। तो सपोज कर लेते हैं ये पार्शियल प्रेशर है PV2। इस PV2 के लिए सैचुरेशन टेम्परेचर कौन सा होगा? यहां पर जो होगा, और यहां पर क्या होगा? ये वाला temperature, this is T saturation 2। अब तीसरा, अगर पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर को फिर से इंक्रीज करते हैं और फिर से हम एक कर्व बनाते हैं तो हमारी कर्व बनेगी कुछ इस टाइप से। ये पार्शियल प्रेशर सपोज कर लेते हैं हम PV3 है और इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो सैचुरेशन टेम्परेचर है वो है टी सैचुरेशन 3। अगर यहां पर कोई डाउट लग रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है आपको, तो पहले प्रॉपर्टीज ऑफ प्योर सब्सटेंस जाके देखिए, उसके lectures देखिए, तभी आप इसको अच्छे से समझ पाएंगे। ओके, तो हमें पता चल रहा है कि जैसे जैसे हम partial pressure of vapour increase कर रहे हैं वैसे वैसे सैचुरेशन टेम्परेचर भी तो इंक्रीज हो रहा है। इस, इस लाइन पे क्या है? टेम्परेचर है, और ये टेम्परेचर कम है, ये ज्यादा है और ये उससे ज्यादा है। तो हम कह सकते हैं कि पीवी, PV3 आपका सबसे ज्यादा है PV2 से, और PV2 किससे ज्यादा है? PV1 से।
ये पार्शियल प्रेशर ये कम है, ये उससे ज्यादा है और ये उससे ज्यादा है, तो ये वैल्यू कम, ये ज्यादा, ये उससे ज्यादा, तो इस टाइप से हम पार्शियल प्रेशर लिख सकते हैं। ऐसे ही अगर आप लिखोगे टी सैचुरेशन 3 सबसे ज्यादा है, फिर उसके बाद सैचुरेशन टेम्परेचर 2 है, फिर उसके बाद सैचुरेशन टेम्परेचर कितना है, 1 है। और एक्चुअल में क्या है, PV1 के कॉरस्पॉन्डिंग, PV1 के कॉरस्पॉन्डिंग, कॉरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर कौन सा है आपका, टी सैचुरेशन 1। PV1 के कॉरस्पॉन्डिंग कौन सा सैचुरेशन टेम्परेचर है, टी सैचुरेशन 1। ऐसे ही PV2 के कॉरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर कौन सा है, टी सैचुरेशन 2। ऐसे ही PV3 के कॉरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर कौन सा है, टी सैचुरेशन 3। यानी कि हम कह सकते हैं, देखो PV1 से ज्यादा PV2, PV2 से ज्यादा PV3 और इनके कॉरस्पॉन्डिंग सैचुरेशन टेम्परेचर 1 से ज्यादा 2, 2 से ज्यादा 3। तो जैसे जैसे पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर हम इंक्रीज करते हैं वैसे वैसे सैचुरेशन टेम्परेचर इंक्रीज होता है। ये हमें पता चला एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर आपने, अगर इस, इस PV2 की लाइन पे आप पॉइंट यहां पे लो, यहां पे लो, यहां पे लो, यहां पे लो, कहीं पे भी लो, इस PV2 की लाइन पे कहीं पर भी पॉइंट लो आपका, यहां पे, यहां पे, यहां पे, कहीं पे भी लो, उन सब पॉइंट्स के लिए सैचुरेशन टेम्परेचर आपका यही रहेगा। इन सब पॉइंट्स के लिए सैचुरेशन टेम्परेचर क्या रहेगा, यही रहेगा। यानी कि जब तक partial pressure of vapour change नहीं होगा तब तक सैचुरेशन टेम्परेचर भी चेंज नहीं होगा। तो हम यहां पे एक लाइन लिख सक-, लिख लेते हैं कि व्हेन पीवी क्या है, partial pressure of vapour is constant, T saturation या saturation temperature is also remains constant, ये भी कांस्टेंट रहेगा। और जैसे जैसे हम, जैसे जैसे हम partial pressure of vapour increase करेंगे वैसे वैसे सैचुरेशन टेम्परेचर भी इंक्रीज करेगा। तो when we increase PV, partial pressure of vapour, comma T saturation also increases, saturation temperature भी इंक्रीज करेगा। तो इन पॉइंट्स को हम एक अलग से डायग्राम पे प्लॉट कर लेते हैं। किन पॉइंट्स को? When we plot these points. कौन कौन से पॉइंट्स? तीन ही पॉइंट लिख लेते हैं, वैसे तो आप कितने भी पॉइंट ले सकते हो। कौन कौन से? एक तो पी वी वन और इसके कॉरस्पॉन्डिंग टेम्परेचर टी सैचुरेशन 1, दूसरा पॉइंट पी वी टू और उसके corresponding saturation temperature T saturation 2, और तीसरा पॉइंट पी वी थ्री और उसके कॉरस्पॉन्डिंग टी सैचुरेशन 3। उसके बाद हमें क्या मिलता है? वी गेट, हमें मिलता है ये वाला डायग्राम जो हम बनाने जा रहे हैं। किस किस के कॉरस्पॉन्डिंग लिया हमने? एक पे यहां पर ले लेते हैं पीवी इस डायरेक्शन में, और इस डायरेक्शन में ले लेते हैं टेम्परेचर। पीवी वर्सेस टेम्परेचर का जब ग्राफ बनाएंगे तो इस टाइप से ग्राफ बनेगा। पीवी वर्सेस टेम्परेचर का इस टाइप से ग्राफ बनेगा। ये जो कर्व आएगी इसको बोलेंगे सैचुरेशन कर्व, इसको बोलेंगे सैचुरेशन कर्व। ये सैचुरेशन कर्व हुई। इसमें दो रीजन आएंगे, इस ग्राफ में दो रीजन बनेंगे, ये रीजन 1, ये रीजन 2, दो रीजन बनेंगे, रीजन 1 और ये सेकंड रीजन। अब जो पहला रीजन है, ये रीजन सैचुरेशन कर्व से जो इधर का रीजन है, ये कह सकते हो सब कूल्ड रीजन है। ये कौन सा रीजन है? सब कूल्ड रीजन। ये आपका सब कूल्ड रीजन है। और ये वाला कौन सा है? सुपर हीटेड। ये रीजन आपका सुपर हीटेड रीजन है। तो हमारे पास जब भी हमने पीवी वर्सेस टी के अगेंस्ट में ये डायग्राम प्लॉट किया तो हमारे पास आया एक तो सैचुरेशन कर्व आई, दो रीजन आए, एक रीजन पहला और एक रीजन दूसरा। पहले रीजन में पहला रीजन किसको डिनोट कर रहा है? सब कूल्ड रीजन को, और दूसरा रीजन कर रहा है सुपर हीटेड रीजन को। अब बात करते हैं यहां पे कि इससे psychrometric chart कैसे बनेगा, ये हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ते जाएंगे। तो जो पीवी वर्सेस टी डायग्राम हमारे पास आया है वो ये डायग्राम, इसमें एक रीजन 1 है, रीजन 1 को सब कूल्ड रीजन कहेंगे और रीजन 2 को सुपर हीटेड रीजन कहेंगे, और ये सैचुरेटेड कर्व है। तो रीजन 2 जो है वो सुपर हीटेड रीजन है, वो हमारे काम का है, क्योंकि एयर में जो वेपर मौजूद है वो किसमें है? सुपर हीटेड स्टेट में है। तो हमने यहां पे लिखा है as we know water vapour in air exist in super heated state and hence in air conditioning calculation region 2 is taken into consideration. तो हमें रीजन 2 चाहिए है, तो ये वाला जो कोऑर्डिनेट है इसको इधर शिफ्ट कर देते हैं, तो ये जो डायग्राम है वो इस टाइप से बन जाएगा आपका, ये डायग्राम बन जाएगा इस टाइप से, ये वाला।
तो इस, इस डायरेक्शन में आपका टी टेम्परेचर है और टी जो टेम्परेचर हमने सिंपल टेम्परेचर लिया है तो ये डीबीटी है। इस डायरेक्शन में डीबीटी इंक्रीज हो रहा है और इस डायरेक्शन में पीवी इंक्रीज हो रहा है। तो इस डायरेक्शन में डीबीटी, इस डायरेक्शन में पीवी इंक्रीज हो रहा है। अब इसमें थोड़ा सा चेंज और होता है और वो चेंज क्या होता है वो हम देखते हैं। हम as we know W, W क्या है? स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, वो हमने पढ़ा था फर्स्ट Lecture में, psychrometry के फर्स्ट Lecture में ही हमने पढ़ा था कि W is a function of partial pressure of vapour only. PV का ही फंक्शन है सिर्फ, क्योंकि पीटी को जो को, अ, पीटी को हम टोटल एटमॉस्फेरिक प्रेशर और उसको हम कांस्टेंट मान के चलते हैं। तो W जो हो गया आपका किसका फंक्शन हो गया? सिर्फ और सिर्फ पार्शियल प्रेशर ऑफ वेपर। अब जैसे जैसे partial pressure of vapour change होगा वैसे वैसे W भी चेंज होगा, जैसे जैसे partial pressure of vapour change होगा वैसे वैसे W भी चेंज होगा। तो नए psychrometric chart में पीवी को रिप्लेस कर देते हैं W से। तो हम यहां पे लिख लेते हैं as W is a function of PV only, so in new psychrometric chart PV is replaced with W। तो जो नया psychrometric chart बन के आया वो इस टाइप से आया, न्यू psychrometric chart इस टाइप से बन के आया। तो ये इस डायरेक्शन में आपको क्या शो कर रहा है, सॉरी पीवी की जगह क्या लिखेंगे, W। यहां पर आपको W बता रहा है कि W आपका कैसे चेंज हो रहा है, और इस डायरेक्शन में आपको दे रहा है ड्राई बल्ब टेम्परेचर डीबीटी। और यही होता है आपका psychrometric chart. अब इसका थोड़ा सा एनालिसिस और करते हैं। तो हमने ये देख लिया कि ये psychrometric chart आपका बना कैसे है। तो इस psychrometric chart में यहां पर इस जगह पे ये जो रीजन है, इसी रीजन में आपका पूरा psychrometric chart होता है। यहीं पर सारी psychrometric प्रोसेसेस आपकी डिफाइन की जाती है। तो इस पॉइंट पे हम चेक कर लेते हैं कि यहां पर डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होगा। इस जगह पे डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू निकालते हैं। देखो डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला आपको याद होगा, F plus P is equal to C plus two. यही होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला। इसमें F का मतलब होता है डिग्री ऑफ फ्रीडम, P का मतलब होता है number of phases and C का मतलब होता है नंबर ऑफ कंपोनेंट। तो यहां पर हम मॉइस्ट एयर के लिए पढ़ रहे हैं, तो मॉइस्ट एयर के लिए, मॉइस्ट एयर के लिए हम इस पॉइंट पे डिग्री ऑफ फ्रीडम निकालेंगे। देखो पहले P, P क्या है, फेजेस।
फेजेस की वैल्यू वन ही है। क्यों? क्योंकि आपकी एयर भी गैसियस फेज में है और वाटर वेपर जो उसके अंदर है वो भी गैसियस फेज में है। तो कौन सा फेज हुआ? गैसियस फेज में ही है दोनों, तो एक ही फेज हुआ गैसियस फेज। सी, सी क्या है? कंपोनेंट। अब कंपोनेंट कितने हुए? कंपोनेंट हुए आपके पास, कंपोनेंट होंगे दो। दो कौन कौन से कंपोनेंट? एक तो एयर और दूसरा वाटर वेपर। एक तो dry air, simply dry air जो थी वो वाला कंपोनेंट, और दूसरा कंपोनेंट होगा वाटर वेपर। तो ये वैल्यू इसमें पुट कर देते हैं। तो F प्लस P, P की जगह पे कितना, क्या वैल्यू आएगी? One is equal to C, C की जगह पे टू प्लस टू, तो F की वैल्यू ये हुआ फोर और वन को उधर लेके जाओगे तो minus one, F is equal to three. F की वैल्यू, डिग्री ऑफ फ्रीडम की value three I. But psychrometric chart में तो हमें सिर्फ दो ही वेरिएबल चाहिए है, दो ही इंटेंसिव वेरिएबल चाहिए, एक ड्राई बल्ब टेम्परेचर और एक W। तो पर यहां पर डिग्री ऑफ फ्रीडम आ रही है थ्री, तो ये कैसे हुआ? तीन वेरिएबल चाहिए होते, अगर हमें तीन वेरिएबल चाहिए होते तो हम मान लेते कि ठीक है डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री है तो हमें तीन वेरिएबल चाहिए किसी भी पॉइंट की आ, स्टेट को फिक्स करने के लिए। पर यहां पर तो टू ही है, टू ही चाहिए हमें, एक ये और एक ये, तो किसी भी पॉइंट की आप स्टेट फिक्स कर सकते हो। तो ये क्या कैसे हो रहा है? एक्चुअल में हमने जो psychrometric chart डेवलप किया है वो, वो किस पे किया है? वो psychrometric chart में हम जो टोटल प्रेशर है, एयर का टोटल प्रेशर है, उसको कांस्टेंट माना हुआ है हमने। उसको क्या माना हुआ है? कांस्टेंट। वैसे भी बताया था ना कि डब्ल्यू पीवी का फंक्शन क्यों होता है? क्योंकि आपने टोटल प्रेशर को कांस्टेंट ले लिया है। तो यानी कि एक वेरिएबल, एक वेरिएबल कौन सा? टोटल प्रेशर, वो आपने फिक्स कर दिया है, इसलिए डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू थ्री है। तब भी आपको सिर्फ टू ही वेरिएबल, दो ही वेरिएबल चाहिए इसकी किसी भी पॉइंट पे इसकी स्टेट फिक्स करने के लिए। तो इसको लिख लेते हैं, नोट करके लिखेंगे, बहुत अच्छा पॉइंट है। तो इसमें हमने क्या लिखा है कि degree of freedom for moist air is three. Degree of freedom कितनी है मॉइस्ट एयर के लिए? थ्री है। But on psychrometric chart only two intensive variables are required to fix the state. सिर्फ दो ही इंटेंसिव वेरिएबल चाहिए हमें psychrometric chart पे स्टेट को फिक्स करने के लिए, क्योंकि because psychrometric chart is drawn for fixed total pressure.
टोटल प्रेशर को हमने फिक्स लिया है, fixed total pressure of air, that is third variable is fixed, third variable fix है। और डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर आपको याद हो तो डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू जो क्या देती है वो बताती है आपको degree of freedom equal to number of intensive variable to fix the state. कितने नंबर ऑफ इंटेंसिव वेरिएबल आपको चाहिए है, और इंटेंसिव वेरिएबल का मतलब आप पढ़ोगे फिर इंटेंसिव प्रॉपर्टीज में चले जाओ, वो थर्मोडायनेमिक्स के स्टार्टिंग में है। तो इंटेंसिव वेरिएबल, इंटेंसिव टेम्परेचर भी इंटेंसिव होता है और प्रेशर भी इंटेंसिव होता है। तो यहां पर हमारे पास दो वेरिएबल है, तीसरा हमने फिक्स कर दिया है टोटल प्रेशर को, तो इसीलिए यहां पर हमें दो ही चाहिए हैं, बट डिग्री ऑफ फ्रीडम 3 है। डिग्री ऑफ फ्रीडम चेंज नहीं होगी, डिग्री ऑफ फ्रीडम 3 है, बट psychrometric chart में हम एक वेरिएबल को फिक्स करके ये psychrometric chart बनाते हैं। तो इसमें हमने अभी तक psychrometric chart की डेवलपमेंट ही पढ़ी है। अब psychrometric chart पे कौन सी लाइंस किस टाइप से होती है, कांस्टेंट टेम्परेचर लाइंस कैसे होती है, constant wet bulb temperature line कैसे होती है, कांस्टेंट इंथैल्पी लाइन कैसे होती है, कांस्टेंट, अ, रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइंस कैसे होती है, तो वो हम डिस्कस करेंगे Next Lecture में। आज के Lecture में इतना ही।